हेलो फ्रेंड्स, आज मैं वीडियो उन लोगों के लिए लेकर आई हूँ जो बिरयानी खाना तो पसंद करते हैं, लेकिन व्हाइट राइस को अवॉइड करते हैं। तो उन लोगों के लिए लेकर आई हूँ हेल्दी वे में ब्राउनराइस बिरयानी। मैं इस बिरयानी को इस इंडिया गेट ब्राउनराइस से बनाने वाली हूँ। व्हाइट राइस से इस ब्राउनराइस को बनने में ज़्यादा समय लगता है, तो कम समय लगे तो इसके लिए इसे सोक करके रखना पड़ेगा एटलीस्ट थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए। तो चलिए एक कप राइस से मैं इस बिरयानी को रेडी करूँगी। तो राइस को पहले सोक करने के लिए रख देती हूँ। जो अपना वेट घटाना चाहते हैं, वेट लॉस की जर्नी में, तो तुरंत व्हाइट राइस से स्किप होकर ब्राउनराइस की तरफ आ जाइए। जब तक ये सोक हो रहा है तब तक आगे की तैयारी कर लेती हूँ। चिकन को मैरिनेट करना है तो हाफ कप कर्ड में एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, हाफ चम्मच अदरक का पेस्ट, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया, हाफ चम्मच जीरा, हाफ चम्मच ही नमक ऐड करेंगे। इसके साथ ही हाफ नींबू का रस भी ऐड करना है। अब सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है दही में। इस तरह से बिरयानी बनाएंगे तो कम समय भी लगेगा, कम मेहनत भी लगेगा और टेस्टी भी बनेगा साथ ही। तो दही में सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद मैं इसमें ऐड की हूँ हाफ के जी के करीब चिकन। चिकन को दही में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसे मैरिनेट होने के लिए एटलीस्ट थर्टी मिनट्स के लिए छोड़ देना है। मिक्स हो चुका है तो इसे कवर करके छोड़ देते हैं और चलते हैं प्याज की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो जिन्हें प्याज काटने पे आंसू आती है तो आज नया तरीका दिखाऊंगी प्याज को काटने का। इससे काटेंगे प्याज तो आपके आंखों में आंसू भी नहीं आएगी और फटाफट से प्याज भी कट जाता है। एक एक करके प्याज को इसमें फंसाते जाएंगे और इस स्लाइसर के हेल्प से तुरंत ही स्लाइस कर लेंगे और फटाफट से हो जाता है। और आप देख सकते हैं कितना बारीक कटा है और फटाफट से हो गया, आंखों में आंसू भी नहीं आया और टाइम भी कम लगा। तो जब भी प्याज ज्यादा काटना हो तो इसी के हेल्प से काटे। आप प्याज देख सकते हैं कितनी बारीक कटी है, तो इसे फ्राई करने में टाइम भी कम लगेगा। तो अब इसे बनाना शुरू करती हूँ। तो मैं इस कुकर में इस बिरयानी को बनाऊंगी। कुकर में दो बड़ी चम्मच कुकिंग ऑयल डालने के बाद इसे गर्म होने के लिए रख देंगे। गर्म होते ही इसमें मसाले कुछ मैं निकाल कर रखी हूँ, जिसमें मैं दो तेज पत्ता, एक चक्रफूल, दो हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, तीन लौंग, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा। लेकिन अभी इसे नहीं डालना है, अभी मैं ये जो प्याज को काट के रखी थी उसे डालना है। खड़े मसाले को तेल में अभी क्यों नहीं डाली वो जानने के लिए वीडियो में मेरे साथ आगे बने रहिए।
गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम में रखकर प्याज को अच्छे गोल्डन कलर आने तक भून लेना है। प्याज का कलर आप देख सकते हैं धीरे धीरे ट्रांसपेरेंट होना शुरू हो गया है। तो बीच बीच में चलाते हुए इसे भूनना है ताकि चारों तरफ़ से एक ही कलर आए। प्याज को भूनते हुए मुझे सात से आठ मिनट का टाइम हो चुका है और इसका कलर देख सकते हैं गोल्डन हो चुका है। तो इस टाइम पे क्या करूँगी, जितना भुना हुआ प्याज है उसका वन फोर्थ निकाल के इसे सेपरेट कर लूँगी। तो अलग से प्लेट में निकाल लेती हूँ। और जो कुकर में बचा हुआ प्याज है उसे थोड़ा साइड करके बीच में तेल डालूँगी हाफ़ चम्मच के करीब। और इसमें अब खड़े मसाले डालूँगी। तो सबसे पहले मैं साबुत जीरा डाली हूँ हाफ़ चम्मच। और जो खड़े मसाले निकाल के रखी थी ना, उसे अभी डालना है और मिक्स कर लेना है। मिक्स होते ही जो चिकन को मैरिनेट करके रखी थी, उसे भी इसी टाइम पे डाल देना है। यदि कुकर में तेल आपको लग रहा है, डालने की ज़रूरत नहीं है तो बिल्कुल भी ना डालें। मुझे बिल्कुल ड्राई लग रहा था, इस वजह से मैंने हाफ़ चम्मच के करीब तेल डाली हूँ। और आप समझ सकते हैं कि मैं क्यों पहले खड़े मसाले नहीं डाली थी, क्योंकि मुझे सेपरेट करना था प्याज, भुना हुआ प्याज को। कुछ देर भुनने के बाद इसमें एक टमाटर की प्यूरी ऐड की हूँ, साथ ही चार हरी मिर्च और पुदीने के बिना तो बिरयानी अधूरा है। उसे डालने के बाद अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं चिकन से कितना ज़्यादा पानी रिलीज़ हुआ है। तो मिक्स होते ही अब इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच बिरयानी मसाला और इसे भी मिक्स कर लूँगी। चिकन में सारे मसाले डालने के बाद अब इसमें डालने की बारी है ब्राउनराइस को। तो चलते हैं। राइस अच्छे से सोख हो चुका है, अच्छे से फूल गया है तो इसे अच्छे से धो लेती हूँ। तीन से चार बार धोने के बाद अब इसे डालूँगी चिकन के ऊपर। तो सारा चावल इसे डाल देना है और फिर इसे चिकन में मिक्स कर लेना है। जब इस तरह से सोख करके चावल को डालते हैं ना तो कुकर में दो सीटी में ये आसानी से पक जाता है। मिक्स होते ही अब इसमें बारी है डालने की नमक की। तो नमक ध्यान से डालेंगे क्योंकि चिकन को मैरिनेट करते वक्त भी नमक ऐड की थी। और साथ ही इसमें अब वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डालना है। बस अब इसमें बारी है पानी डालने की। तो यहाँ मैं एक कप राइस ली थी तो उसके हिसाब से मैं दो कप पानी डाल रही हूँ। फिर से दोबारा एक बार मिक्स कर लेना है और इसमें लास्ट में ऐड कर रही हूँ एक चम्मच घी। घी डालते ही अब कुकर का लीड को कर देना है बंद और साथ ही लगा देना है इसमें सीटी और गैस का फ्लेम कर देना है मीडियम और दो सीटी आने तक इंतज़ार करना है।
दो सीटी के बाद गैस तो बंद कर दी थी, लेकिन कुकर तुरंत नहीं खोलना है, सारा प्रेशर निकल जाए, उसके बाद ढक्कन हटाएँ। तो देखिए, बिरयानी बहुत ही अच्छी तरह से पक चुका है, राइस भी और चिकन भी। अब इसके ऊपर डाल रही हूँ भुनी हुई प्याज, जिसे भूनकर सेपरेट कर ली थी, और साथ ही कटी हुई हरे धनिए के पत्ते भी ऐड करना है। लीजिए, बिल्कुल रेडी है instant brown rice chicken biryani. ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा फ्रेंड एंड फैमिली के साथ, एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें।